प्रिय हिंदी मित्रों, नमस्कार। Hightech Hindi परिवार में आपका स्वागत है। एक नए अति महत्वपूर्ण परीक्षोपयोगी टॉपिक के साथ आज हम पुनः उपस्थित हैं। आज के इस वीडियो में चर्चा की जाएगी नामकरण की। काल विभाजन हिंदी साहित्य में एक अति महत्वपूर्ण विषय था। काल विभाजन की चर्चा हमने एक वीडियो में की है। उस वीडियो को अगर आपने अब तक नहीं देखा है तो आपको ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि परीक्षा के लिए वो बहुत महत्वपूर्ण है। साथ ही साथ इसी से संबंधित एक दूसरा वीडियो जो NTA NET-JRF के लिए और TGT PGT की परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण है, हिंदी साहित्य में इतिहास लेखन, उस विषय पर भी हमने एक बहुत अच्छा वीडियो बनाया है। बहुत सारे मित्रों ने उसकी प्रशंसा की है, सबके पॉजिटिव रिस्पांस रहे हैं, उन सभी मित्रों का धन्यवाद। तो काल विभाजन और साहित्य लेखन की बात हो चुकी है। आज के इस वीडियो में हम हिंदी साहित्य में नामकरण की, कालों के नामकरण की चर्चा करेंगे। जो हिंदी साहित्य में चार काल हैं, आदिकाल, मध्यकाल, रीतिकाल, आधुनिक काल, इन चार कालों के नामकरण की चर्चा करेंगे कि विद्वानों ने उन पर अपने अपने क्या मत दिए हुए हैं। उससे पहले हमने कुछ क्वेश्चन दिए थे पोल में और उनके आपने उत्तर दिए हैं, उनको देख लेते हैं। राजापुर जिला बांदा को तुलसीदास का जन्म स्थान नहीं मानते हैं, प्रश्न पूछा गया। ये बहुत महत्वपूर्ण, यही चीज़ आपको ध्यान देनी है, यही प्रश्न गलत होता है। जैसे ही आप इस प्रश्न को इस प्रकार पढ़ेंगे कि राजापुर जिला बांदा को तुलसीदास का जन्म स्थान मानते हैं, वैसे ही आप उत्तर सही करके चले आएंगे आचार्य रामचंद्र शुक्ल, और प्रश्न आपका गलत हो जाएगा। यहाँ पूछा गया है नहीं, आपको बहुत सतर्कता और सावधानी के साथ पहले प्रश्न को पढ़ना है और फिर आपको विचार करना है और उसके बाद आपको उत्तर देना है। तीन स्टेप में अगर आप उत्तर देते हैं तो आपका उत्तर बिल्कुल सही हो जाएगा। राजापुर जिला बांदा को तुलसीदास का जन्म स्थान नहीं मानते हैं। मैंने अपने वीडियो व्यक्तित्व कृतित्व जो तुलसीदास पर बनाया है, आप अगर नहीं देखे हैं तो उसको देखिए। व्यक्तित्व कृतित्व सीरीज के अंतर्गत तुलसीदास की अधिकतम जो जरूरी बातें थी परीक्षा के लिए उन पर बात की गई है। तो उनमें राम गुलाम द्विवेदी, शिव सिंह सेंगर और आचार्य रामचंद्र शुक्ल, ये जो तीन लोग हैं, ये तीन लोग मानते हैं कि राजापुर में इनका जन्म हुआ था। जबकि ये जो राम नरेश त्रिपाठी हैं ये मानते हैं कि सूकर क्षेत्र सोरो में, ये भी हमने बताया है और ये भी बताया है कि अन्य किन विद्वानों ने सूकर क्षेत्र सोरो को उनका जन्म स्थान माना है। अगर आपको पता है, आपने वीडियो देखा है तो आप कमेंट करें कि राम नरेश त्रिपाठी ये जो हैं इन्होंने सूकर क्षेत्र सोरो को जन्म स्थान बताया है। बहुत सारे मित्रों ने ढेर सारी संख्या में सही उत्तर दिया है। तो इसका उत्तर है कि राजापुर जिला बांदा को तुलसी का जन्म स्थान नहीं मानते हैं। कौन नहीं मानते हैं? राम नरेश त्रिपाठी नहीं मानते हैं। जबकि राम गुलाम द्विवेदी, शिव सिंह सेंगर और आचार्य रामचंद्र शुक्ल, ये जो तीन लोग हैं, इन तीनों लोगों ने राजापुर को बांदा जिला उत्तर प्रदेश को तुलसीदास का जन्म स्थान माना है।
एक प्रश्न हमने पूछा था कि कामायनी का प्रकाशन वर्ष क्या है, रिवीजन वीडियो सात में हमने ये इसका उत्तर दिया था और ये इसका सही उत्तर है 1935। 35 और 36 में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है। देखिए तेरह प्रतिशत लोगों ने ये भी बताया है कि 1936, जी नहीं 1936 नहीं, यह 1935 सही है। आसान प्रश्न था, लेकिन उसके बाद भी देखिए ये गलत होता है, गलत होने की संभावना रहती है। अगला प्रश्न था जो बहुत महत्वपूर्ण है और ऐसे ही प्रश्नों के लिए Hightech Hindi आपको देखना चाहिए और ऐसे ही ज़रूरी प्रश्नों की चर्चा भी Hightech Hindi करता है। देखिए, अंधकार दूर था, झांक रहा सूर था, कमल डोलने लगे, कोस खोलने लगे, ये पंक्ति किस कवि की है पूछा गया था। हमने रिवीजन सीरीज 12 में इसको बताया भी था। 12 रिवीजन सीरीज अब तक आ चुके हैं, 12 वीडियो रिवीजन सीरीज पर आ चुके हैं। अति महत्वपूर्ण प्रश्न ही उसमें दिए गए हैं, उसको आपको देखना चाहिए जिन्होंने नहीं देखा है। अब देखिए ये अति महत्वपूर्ण था और देखिए किस तरीके से आपने गलत, उन्यासी प्रतिशत लोगों को इस प्रश्न का उत्तर नहीं पता है। मैथिली शरण गुप्त आपने मारा है, ऐसे ही होता है और यही प्रश्न आपको सिलेक्शन दिलाते हैं। अभी NTA NET-JRF का रिजल्ट आया है, काफ़ी सारे मित्र उसमें ऐसे हैं जो एक या दो नंबर से रुके हुए हैं। ऐसे मित्रों के लिए इन प्रश्नों को सही करना जरूरी होता है। देखिए आपने गलत किया है, मैथिली शरण गुप्त 80 प्रतिशत लोगों ने मारा है, जबकि इसका सही उत्तर है श्याम नारायण पांडे। 11 प्रतिशत लोगों ने बताया है श्याम नारायण पांडे को और ये उत्तर इसका सही है। अंधकार दूर था, झांक रहा सूर था, ये गलत इसलिए हुआ है क्योंकि ये गाइडों में नहीं मिलता है और हम सब क्या करते हैं, अक्सर गाइडें पढ़ते हैं और ऐसे प्रश्नों को गलत करके आते हैं। अगर आपको जेआरएफ निकालना है तो आपको ऐसे प्रश्न ही सही करने पड़ेंगे। अगर आप ऐसे प्रश्न सही नहीं करते हैं तो आपका जेआरएफ निकलना मुश्किल रहेगा, इसलिए आपको ऐसे प्रश्नों को सही करना है। देखिए अस्सी प्रतिशत लोगों ने इसको गलत बताया है। अति महत्वपूर्ण प्रश्न था। अगला प्रश्न है, कवि का ध्यान संगीत की ओर अधिक है, अर्थ समन्वय की ओर, निराला के संबंध में यह कथन किसका है? प्रश्न यही पूछा जा सकता है कि ये किस कवि के संबंध में कहा गया है। कवि का ध्यान संगीत की ओर अधिक है, अर्थ समन्वय की ओर, तो ये निराला के संबंध में कहा गया है। कहा किसने है इसको? हमने बताया है, निराला पर हमने वीडियो बनाया है व्यक्तित्व कृतित्व, और उसमें बताया है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है उनको, जो उनकी कृतियां हैं, राम की शक्ति पूजा हो, तुलसीदास हो या जूही की कली हो, ऐसी कृतियों पर जो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने विशेष चर्चा की है और उन्होंने बताया है कि कवि का ध्यान जो है वो संगीत की ओर अधिक है, अर्थ समन्वय की ओर कम है। सतहत्तर प्रतिशत लोगों ने इसका सही उत्तर दिया है। कुछ लोग कंफ्यूज भी हैं, उन्होंने हजारी प्रसाद द्विवेदी भी बताया है। तो इसका उत्तर होगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल। अब हम बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों की। आदिकाल की जो समय सीमा है, काल विभाजन के अंतर्गत उसकी बात की गई है। किन अलग-अलग विद्वानों ने क्या-क्या माना है, कौन-कौन सा सन माना है, इस पर चर्चा की जा चुकी है। अब हम बात करेंगे कि आदिकाल की अंतिम सीमा, जो आदिकाल की अंतिम सीमा है वह विद्वानों ने क्या मानी है। तो जॉर्ज ग्रियर्सन, उनकी पुस्तक का नाम आप हमें कमेंट करके बताएं। जॉर्ज ग्रियर्सन की पुस्तक का क्या नाम था हिंदी साहित्य के इतिहास का?
और उसका अनुवाद किसने किया था? अंग्रेजी में यह पुस्तक थी और उसका हिंदी में अनुवाद किसने किया था, हमने पीछे पीछे पिछले पिछले वीडियो में बताया है, आप ये कमेंट करके हमें बताएंगे। जॉर्ज ग्रियर्सन ने माना है कि जो आदिकाल की समय सीमा है वो 1000 से 1400 है, 1400 ईस्वी है। तो अंतिम समय सीमा उन्होंने 1400 ईस्वी मानी है। मिश्र बंधुओं के अनुसार आदिकाल की अंतिम समय सीमा तेरह सौ सत्तासी ईस्वी है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार अंतिम समय सीमा जो आदिकाल की है वह 1318 ईस्वी है। संवत में यह क्या होगा आप हमें लिख करके बताएंगे। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने संवत में आदिकाल की अंतिम समय सीमा क्या मानी है। डॉक्टर रमाशंकर शुक्ल रसाल हैं, उन्होंने तेरह सौ तिरालीस ईस्वी को आदिकाल की अंतिम समय सीमा माना है। ये प्रश्न परीक्षा में पूछा जाता है, आदिकाल की अंतिम समय सीमा और उसके बाद भक्ति काल की शुरुआत होती है, और ये महत्वपूर्ण है। इन चार विद्वानों के नाम, जॉर्ज ग्रियर्सन चौदह सौ ईस्वी, मिश्र बंधु मिश्र बंधुओं ने माना है इसे तेरह सौ सत्तासी ईस्वी। मिश्र बंधुओं के नाम अगर आपको पता है तो आप लिखें। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार ये तेरह सौ अट्ठारह ईस्वी है। डॉक्टर रमाशंकर शुक्ल रसाल के अनुसार तेरह सौ तिरालीस ईस्वी है। अब हम बात करते हैं हिंदी के प्रथम कवि। यह एक विवादित विषय है। हिंदी का प्रथम कवि अलग-अलग विद्वान अपने अपने हिसाब से मानते हैं, इसके लिए उनके पास उनके अपने पुष्ट तर्क हैं। हालांकि एक प्रतियोगी परीक्षार्थी होने के नाते हम सबका स्वागत करते हैं और परीक्षा में जिस प्रकार पूछा जाएगा आपको उस प्रकार उत्तर देना है। अगर परीक्षा में इन विद्वानों के नाम लेकर के पूछा जाता है तो आपको उसी के हिसाब से उनको उनका नाम बताना है। शिव सिंह सेंगर, जॉर्ज ग्रियर्सन और मिश्र बंधुओं ने पुष्य कवि को हिंदी का पहला कवि माना है। उनका समय है सातवीं शताब्दी। सातवीं शताब्दी में इनका जन्म हुआ था जो है पुष्य या पुंग कवि का। शिव सिंह सेंगर, जॉर्ज ग्रियर्सन और मिश्र बंधु इन्हें हिंदी का पहला कवि मानते हैं। अब प्रश्न अगर यही पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सा विद्वान ऐसा है जो पुष्य या पुंग को हिंदी का प्रथम कवि नहीं मानता है, और ऑप्शन आपके पास रहते हैं शिव सिंह सेंगर, जॉर्ज ग्रियर्सन, मिश्र बंधु और राहुल सांकृत्यायन, तो उसका उत्तर होगा राहुल सांकृत्यायन। राहुल सांकृत्यायन सरहपा को हिंदी का पहला कवि मानते हैं। सरहपा की जो समय सीमा है वो आठवीं शताब्दी है। रामकुमार वर्मा जो हैं वो एक अलग कवि स्वयंभू को हिंदी का प्रथम कवि मानते हैं। आठवीं शताब्दी, ये समकालीन थे सरहपा के। गणपति चंद्रगुप्त, गणपति चंद्रगुप्त ने बहुत बाद में शालिभद्र सूर को माना है। ग्यारह सौ चौरासी ईस्वी में ये अवस्थित थे शालिभद्र सूर। आप हमें बताएंगे कि डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त ने हिंदी साहित्य का कौन सा इतिहास लिखा है, उनकी पुस्तक का शीर्षक क्या है। तो ये विभिन्न विद्वान हैं जो हिंदी के प्रथम कवि अलग-अलग मानते हैं। वैसे सभी विद्वान एक मत होते हैं सरहपा पर। हिंदी में पहला कवि की अगर बात की जाती है तो सरहपा माना जाता है, लेकिन अगर विद्वानों के नाम लेकर के प्रश्न पूछा जाता है तो इसके अलग-अलग उत्तर होंगे। शिव सिंह सेंगर, जॉर्ज ग्रियर्सन और मिश्र बंधुओं ने पुष्य कवि को, राहुल सांकृत्यायन ने सरहपा को, रामकुमार वर्मा ने स्वयंभू को और गणपति चंद्रगुप्त ने शालिभद्र सूर को हिंदी का पहला कवि माना है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने हिंदी का पहला कवि किसे माना है? हजारी प्रसाद द्विवेदी ने हिंदी का पहला कवि अब्दुल रहमान को माना है और अब्दुल रहमान का समय है तेरहवीं शताब्दी।
हिंदी की प्रथम रचना, इस पर विवाद कम है। हिंदी की प्रथम रचना श्रावकाचार्य देवसेन, इसे आचार्य शुक्ल मानते हैं और बाद के सभी विद्वान इसी को स्वीकार करते हैं। देवसेन ने लिखा था श्रावकाचार। श्रावक का अर्थ होता है गृहस्थ। गृहस्थ धर्म के जो आचार विचार हैं उनकी बातें की गई हैं इस पुस्तक में। काव्य है और इसे हिंदी की पहली रचना माना जाता है। श्रावकाचार देवसेन की रचना है और 933 ईस्वी में लिखी गई है। आदिकाल का नामकरण ये महत्वपूर्ण विषय है और परीक्षा में पूछा जाता है। आदिकाल को लेकर ही सबसे अधिक विद्वानों में मतभेद हैं और सबसे ज़्यादा विवाद है। अलग-अलग विद्वान इसे अलग-अलग नाम देने का प्रयास करते हैं। जॉर्ज ग्रियर्सन ने माना है कि आदिकाल को चारण काल कहा जाना चाहिए। क्यों कहा जाना चाहिए? क्योंकि सामंती परिवेश में जो राजा महाराजा होते थे उनके दरबारी कवि हुआ करते थे, जो उनकी प्रशस्ति में गायन का काम करते थे और चारण कहलाते थे। तो उनका मानना है कि इस काल को चारण काल कहा जाना चाहिए। आरंभिक काल मिश्र बंधु मानते हैं। ये जो है एक विवादित है, कई पुस्तकों में प्रारंभिक काल लिखा हुआ है, लेकिन इसका सही उत्तर आरंभिक काल ही है। या आरंभिक काल है ये मिश्र बंधु, और प्रारंभिक काल मानते हैं गणपति चंद्रगुप्त। तो आरंभिक काल जो है ये मानते हैं मिश्र बंधु। किसको? आदिकाल को। मिश्र बंधु का कहना है कि आदिकाल को आरंभिक काल कहा जाना चाहिए। वीर गाथा काल कहते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रासो परंपरा के साथ साथ अन्य चार पुस्तकों को शामिल करके बारह पुस्तकों का नाम बताया है और उन पुस्तकों के आधार पर उन्होंने वीर गाथा काल नाम देने का प्रयास किया है। उन्होंने कहा है कि वीरों के युद्धों का और उनकी प्रशस्ति का गायन बहुत अधिक होता था, इसलिए इसे वीर गाथा काल कहा जाना चाहिए। हालांकि इसका एक सम्यक नाम देते हैं आदिकाल हजारी प्रसाद द्विवेदी और डॉक्टर रमाशंकर शुक्ल रसाल। बाद के दिनों में आने वाले साहित्यकारों ने आदिकाल को ही सबने सर्वमान्य मान्यता प्रदान की है। संधिकाल और चारण काल मानना है डॉक्टर रामकुमार वर्मा का। डॉक्टर रामकुमार वर्मा का कहना है, उनके अपने तर्क हैं इस, इस बात को लेकर के कि आदिकाल का नाम जो होना चाहिए वह संधिकाल और चारण काल होना चाहिए। परीक्षा में बहुत पूछा जाता है कि संधिकाल किसने कहा है, आदिकाल का नामकरण संधिकाल किसने कहा है। सिद्ध सामंत काल बहुत पूछा जाता है, हजारों बार पूछा जा चुका है। सिद्ध सामंत काल राहुल सांकृत्यायन ने कहा है। राहुल सांकृत्यायन ने आदिकाल को सिद्ध सामंत काल कहने की हिमायत की है। बीज बपन काल किसने कहा है? महावीर प्रसाद द्विवेदी ने बीज बपन काल कहा है। महावीर प्रसाद द्विवेदी एक पत्रिका के संपादक हुआ करते थे जो हिंदी में अति चर्चित और महत्वपूर्ण है। उस पत्रिका का नाम बताएं और यह भी बताएं कि उन्होंने किस वर्ष से लेकर किस वर्ष तक संपादन का कार्य किया था। बीज बपन काल कहा है महावीर प्रसाद द्विवेदी ने। वीर गाथा युग, ये बात हम काल विभाजन के दौरान भी बता चुके हैं कि श्याम सुंदर दास ने काल ना कह करके युग कहा है, वीर गाथा युग कहा है श्याम सुंदर दास ने। वीर काल कहा है विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने। विश्वनाथ प्रसाद मिश्र की एक हिंदी साहित्य के इतिहास की पुस्तक है, अगर आपको पता है तो आप हमें बताएं। अपभ्रंश काल, अपभ्रंश काल कहा है धीरेन्द्र वर्मा ने। धीरेन्द्र वर्मा ने भाषा वैज्ञानिक आधार पर काल विभाजन किया है और उन्होंने आदिकाल को अपभ्रंश काल कहने की बात कही है। अंधकाल कहा है कपिल कुलश्रेष्ठ ने, आधार काल कहा है मोहन अवस्थी और सुमन राजे ने। सुमन राजे ने महिला होने के साथ साथ हिंदी का पहला इतिहास लिखा है। उस इतिहास का नाम क्या है, यदि आपको पता है, हमने पिछले वीडियो में बताया है, तो वह आप कमेंट करके हमें बताएँ। संक्रमण काल एवं प्रवर्तन काल कहा है किसने? संक्रमण काल और प्रवर्तन काल कहा है राम खेलावन पांडे ने। प्रारंभिक काल या उन्मेष काल, ये देखिए आरंभिक काल कहा था मिश्र बंधुओं ने, जबकि प्रारंभिक काल कहा है गणपति चंद्रगुप्त ने। गणपति चंद्रगुप्त ने इसे प्रारंभिक काल या उन्मेष काल कहा है। आदिकाल को ये महत्वपूर्ण है। वीर प्रशस्ति युग कहा है विजेंद्र स्नातक ने। प्राचीन काल कहा है शंभुनाथ सिंह ने। किसको कहा है? आदिकाल के नामकरण को लेकर के जो विवाद था उसमें शंभुनाथ सिंह का मानना है कि आदिकाल को प्राचीन काल कहा जाना चाहिए। ब्रजेंद्र स्नातक का मानना है कि वीर प्रशस्ति युग है। प्रारंभिक काल और उन्मेष काल नाम देते हैं गणपति चंद्रगुप्त। अपभ्रंश काल जातीय साहित्य का उदय, ये मानना है डॉक्टर बच्चन सिंह सिंह का। अपने हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास जिसका प्रकाशन वर्ष उन्नीस सौ छियानवे है, उस पुस्तक में डॉक्टर बच्चन सिंह ने कहा है कि आदिकाल का नाम होना चाहिए अपभ्रंश काल, और वो जो अपभ्रंश काल है वो जातीय साहित्य के उदय का समय है। पुरानी हिंदी का काल कहा है चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने। चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने दो अति महत्वपूर्ण निबंध लिखे हैं, यदि आपको पता है तो उनके नाम बताएँ। पुरानी हिंदी का काल कहा है किसने? चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने, बहुत पूछा जाता है। भक्ति काल को लेकर के बहुत कम विवाद है और आधुनिक काल को लेकर के भी बहुत कम विवाद है। रीति काल के नामकरण को लेकर के भी विद्वानों में मतभेद है। अलंकृत काल, रीति काल को अलंकृत काल कहा है मिश्र बंधुओं ने। मिश्र बंधु तीन भाई थे और तीनों के नाम थे श्याम बिहारी मिश्र, सुखदेव बिहारी मिश्र और गणेश बिहारी मिश्र। और इनकी पुस्तक का नाम है हिंदी नवरत्न। इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी और दूसरी पुस्तक लिखी थी मिश्र बंधु विनोद। इसकी चर्चा हमने हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन के अंतर्गत की है। रीतिकाल माना है इसको आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने और बाद के आने वाले प्रभृति विद्वानों ने, अधिकतम विद्वानों ने रीतिकाल ही रीतिकाल को स्वीकार किया है। श्रृंगार काल, रीतिकाल का नाम श्रृंगार काल मानना है विश्वनाथ प्रसाद प्रसाद मिश्र का। उन्होंने कहा है जिस प्रकार की श्रृंगारिक रचनाएं हुई हैं इस काल में, उनको देखते हुए इस काल का नाम श्रृंगार काल रखा जाना चाहिए। कला काल मानना है, कला काल कहते हैं रीतिकाल को कला काल कहते हैं डॉक्टर रमाशंकर शुक्ल रसाल। रमाशंकर शुक्ल रसाल मानते हैं कि रीतिकाल को कलाकाल कहा जाना चाहिए और आदि आदिकाल का नाम भी उन्होंने आदिकाल रखने का प्रस्ताव दिया है हजारी प्रसाद के साथ साथ डॉक्टर रमाशंकर शुक्ल रसाल ने। तो अलंकृत काल कहा है मिश्र बंधुओं ने, रीतिकाल कहा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। आचार्य रामचंद्र शुक्ल की अति महत्वपूर्ण पुस्तक है चिंतामणि, उनके निबंधों का संग्रह है, चार भागों में प्रकाशित है। साथ ही साथ उन्होंने कविता क्या है नाम का एक महत्वपूर्ण निबंध लिखा है जो उसी में संकलित है। श्रृंगार काल विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने कहा है।
और कलाकाल कहा है डॉक्टर रमाशंकर शुक्ल रसाल ने। तो इस प्रकार ये रहा हिंदी में नामकरण को लेकर के जो महत्वपूर्ण विवाद हैं आदिकाल को और रीतिकाल को, उस पर हमने बात की है। राजभाषा पर हिंदी पर अनुच्छेद तीन से तीन सौ इक्यावन तक एक अति महत्वपूर्ण वीडियो है। आप लोगों ने बहुत सराहा है, जिन मित्रों ने उसे नहीं देखा उनको देखना चाहिए। उपन्यास भाग एक, दो और तीन के अंतर्गत हमने उपन्यासों से जरूरी जितने भी प्रश्न बन सकते हैं उन सब पर बात की है, आपको देखना चाहिए। रिवीजन सीरीज का तेरहवां वीडियो आ चुका है, तेरह वीडियो तक आ चुके हैं, चौदहवां वीडियो हम बहुत शीघ्र लेकर के आने वाले हैं। इन वीडियोज में महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन दिया गया है, उनको आपको देखना चाहिए। इससे आपकी तैयारी और पुष्ट होगी और बेहतर होगी और आप और बेहतर कर पाएंगे। तो इस प्रकार ये रहा आज का वीडियो। किसी भी प्रकार का आपका प्रश्न हो, कोई सुझाव हो, कोई सहयोग हो तो आप हमें लिख सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, हम उनका समुचित उत्तर देने का प्रयास करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।